गाइज वेलकम टू चैनल और यह है मारूती सुजुकी ब्रेजा ब्रेजा का जो न्यू वेरेंट है गाड़ी का मतलब अभी जो फेसलिफ्ट है लेटेश्ट वाली जो भी चल रहे है गाड़ी वो है और इस इस जैडेक्साय प्लस पेट्रोल में इसके उपर और एक मोडल आ होता हूँ जैडेक्साय वेरेंट से संद्रूफ स्टाट होता है गाड़ी में भी एक्साय में आपको कोई भी संद्रूफ देखने को नहीं मिलता इन जैडेक्साय प्लस यह देखिया विंशील्ट पॉलवड बाइड वाइपर बॉनेट गाड़ी का देखिए यहाँ पर आ हाई बीम लो बीम के लिए फोगलाइस आपको हाइट वाले मिल जाता है यहाँ पर स्कॉफ प्लेट जो यह देखिया आप जो गाड़ी को थोड़ा सा अच्छा स्पोर्टी लूग लाती है एलेक्साय में होकर आपको यह देखने को नहीं मिलेगा तो पैले की जो 2016 में लॉ लाइट और छोटे मोडे चेंजिस थे ग्राफिक्स में और और इंटेर तुक में थोड़ा ऐसे चेंजिस थे पेट्रोल में लॉन्च हुए और यह गाड़ी जो है कॉमसेफ वैसा ही है ब्रेजा नाम भी वैसा है लेकिन बहुत सारे आपको एक्स्टेरियर और इंटेरियर में चेंजिस देखने को मिलेंगे तो फ्रंड में कुछ इस तरह से गाड़ी रात में आप देखोगे तो लाइट आपको और बढ़िया दिखेंगी तो ड्यूल टोन में यहाँ पर आपको जो एलोईज मिलते है दोजार बेसिकली ड्यूल टोन यह आप देख सते हैं सिल्व सिल्व מת Actually August 8 मों आपको अलग अलग देखनो मिलेग तो चारवेयृण में अलग अलग यहाँ पर देखना हुआ पर विल इस तरह से आपको बड़े वाले विल अर्चिस मिलते हैं यहाँ पर आप देखिए और रिट्वे संसर्स दोनों में यहाँ पर front driving side और side दोनों में आपको मिल जाता है यहाँ पर rain visors है गाड़ी में आप देख सकते हैं इनको accessories में भी लगा जाता है रूफ rails जो यहाँ पर आप देखिए silver color में और sunroof जो आपको खोल के दिखाएंगे shark fin antenna मिलता इस गाड़ी में और यहाँ पर जो ZXI Plus है इसमें यह feature आप देखिए यहाँ पर 360 degree camera है यह वाला camera जो आपको दिखाएंगे आगे ZXI में यह feature नहीं मिलता ZXI Plus में आपको मिल जाता है तो side से देखिए आप गाड़ी किस तरह से rear भी आपको दिखाते है fuel यहाँ पर डालना है fuel tank यहाँ पर है गाड़ी में rear आपको दिखाओ तो यह देखिए breza chrome में लिखाओ है गाड़ी में Suzuki की logo यहाँ पर rear wiper defoggers, sharpie 90 ना देखिए आप इस तरह से है और यह आप देखे तो यह देखिए smart hybrid की bedging camera यहाँ पर है गाड़ी में इस तरह से यहाँ पर देखिए आप चारो sensor जो fiber पर है scuff plate और यह जो है reflectors इसमें dummy reflectors होते है इसके बदले यहाँ पर डाले arrow वाले जो आता है matrix flow वाले जिसको बुलते है aftermarket में वाले यहाँ पर डाले हुए गाड़ी में तो यह हुआ गाड़ी का exterior अभी आप पर interior देखा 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 तो दर्वाजा खोलने के बार आप देखिए यहाँ पर interior की बात के रहे तो आप देखिए यहाँ पर पूरा black fiber में interior जैसे आजकल कि अपने swift में बलेनों में देखा रहेगा उसी तरह से यहाँ पर थोड़ा सबको अलग cushioning work देखने को मिलता है bottle holder, speaker यहाँ पर थोड़ी सी space मिलती है wallet if a document आप रख सकते है यह power window गरा control जो black में मिलते है or vm के controls chrome door handles locking twitter और यह देखिया interior पूरा dark color में यहाँ पर इस तरह से और seat की height वकर adjust कर सकते है यह features इस model में आपको मिल जाता है start shop के लिए यहाँ पर switch मिलता है गाड़ी में इस तरह से देखिया इस तरह से यहाँ पर और यहाँ पर बहुत सारे control सबको मिलते है जैसे कि आप देखिया यहाँ पर जो ट्रेक्शन कंट्रोल बार में यहाँ पर यह सब dummy switches है additional कुछ lights होगा डालते है अब इस पर डाल सते है headlight के range आप सेट कर सते हैं यहाँ पर AC का vent है तो गाड़ी को करते है start तो यहाँ पर हम गाड़ी को start करेंगे तो यह एक feature है यहाँ पर जिसमें आप देखे तो अभी आपको दिखेंगा दुस्तों यहाँ पर देखिए गाड़ी में जो actual चलाते समय स्पीड वगरा जो यहाँ पर दिखेंगे आपको यह देखिए बंद कर दो जाता है यह अपने Kia Celtos में भी दिखा रहेगा तो यह अभी बंद हुआ और चालू करना है तो यह रिखिए यह अमको प्रेस करके रखना यह दिखिए यह अगर प्रेस करके रखेंगे तो यह उपन होता है दिखिए और इसमें एक बात ऐसे है जो driving position है वहाँ से आपको यह दिखेगा अगर कोई से साइड से देखता है तो उसको इसमें जो कुछ भी डिस्प्लेए वह नहीं दिखेगा खाली driving position से आपको दिख जाता है जैसे अगर आप यहाँ पर भी देखे तो मैं आपको जूम करके दिखा दो देखिए यह आपको दिखेगा यहा करके रखना है तो इस पेस का operating है तो यह है गाडी और लाइट सालू करने के लिखा तो अपको फूल लाइट यह आप देखिये फूल लाइट सालू करने के बार पीछे लाइट देखिया पीछे तो बैसे दिखेगे आपको और एड लेक की बात करें तो यहाँ पर दिखिय इस पेसिफ लॉक अन्लॉक यह दो ही फंक्शन आपको मिल जाते हैं बूट खोलने के लिए और और कुछ आपर फंक्शन नहीं मिलता यहां रेश्ट आप देखें इसमें यह हैंड्रेक यहां पर एप्लाइ करने के लिए आपको हाथ रखना तो इसलिए यहां पर यह थोड़ कर सकते हैं फैन की स्पीड और कुलिंग और इडिंग यह एड़्जास कर सकते हैं अर्जर ट्रंगल की लाइट इसी के वेंट से आपर निचे मिलते हैं आपको यह म्यूजिक प्लेयर यह भी आपको दिखाएंगे और यहां पर आप देखिए तो यह जो है यह बड़िया फ इस तरह से मिल जाता है इस तरह से बेंटी मिरर और इसमें कोई भी बैनीडी मिलता यह देखिये संदुरूफ गाड़ी का इसको मैसे मैंनिट भी खोल सत्ते हैं संदुरूफ को ओपन करेंगे यहां से बटन प्रेस करके यह अरुए इसके साथ है जालि रहती है ताकि कुछ कुछ लोगं का यह रहता है कि अगर समझेगा कुछ मक्की अपना मुस्किट आए तो क्या होगा तो यह रहता है सेफ्टी के लिए तो इसका हम बन करेंगे एक यह बंद हो जाता है और यह आपको मैनुली बन करना पड़ेगा बाद में खुलते समस्सद्ट. तो यह रखे है अब यहाँ पर चेन है ये कवर को सामनगरा रख सकते हैं सीट कवर सब देखिए ये कलर के साथ थोड़ा सा मेचिंग टाइप को दिखेगा और यहाँ पर देखिए wireless charging USB port aux cable और steering आप देखिए यहाँ पर सुजुकी की लोगो क्रोम में cruise control यहाँ पर है और यह देखिए और rpm meter और speedometer आपको analog gauge में मिल जाए जहाँ पर आपको fuel gauge और heating वारा सब दिखेगा यहाँ पर देखिए आप इसाब आप देख सते हैं driving time देख सते हैं तो यहाँ पर आपको यह दिखाता हूं में यूज करना बहुती इज़ी है यहाँ पर Bluetooth के पर डिवाय से सेटिंग यह सब आपको दीख जाएगा और डिस्प्ले बहुती बढ़िया है इसमें तो यहाँ पर पियानो फिनिश वगरा देख सकते हैं और reverse दिखाते हैं आपको पूरा व्यू जैसा अभी श्टेरिंग मारेना तो गाड़ी ऐसे जाएगी और यह देखिए ऐसे जाएगी और सीधा तो यह पूरा व्यू आता है अभी जो नया है सिखा वह भी गाड़ी लेता तो इसको पता चलता है वाई कि ऐसा कुछ आपर obstruction यह पूरा ऐसा गूम के image create करता है यहाँ पर गाड़ी की इसको प्ले करेंगे देखिए पूरा मतलब भी देखे गाड़ी कहाँ पर खड़ी है तो यहाँ पर यह दिखा देता है ऐसे देखिए चेक सरांडिंग फॉर सेफटी तो गाड़ी आपके कॉनसे भी कलर हो वाईट ही दिखाएगा अभी यह लेकिन यह गाड़ी रेड हो ब्लू अपसे भी कलर हो यह आपको वाईट में दिखाते दूए एक पीचर हुआ इसमें और पीच्छे आपको लिखाता हो गाड़ी पीछह की बात करें तो यहाँ पर आपको बॉटर्वोलडर थोड़ी सिप्वेस मिल जाती है स्पिकर और यह देखिए और विट्रों की डोर्व करों के डोर हेंडल स्पेस अब देखिए नीरूम यहाँ पर आपको यहाँ पर शाजिंग सब्सक्राइट और एसे वेंट मिल ज पर दोनों के लिए हीड्रेस्ट है, सेंटर में हीड्रेस्ट, यह पर नहीं मिलता, परसल ट्रे है गाड़ी में, और स्पेस आप देखें कितना है वो, तो बूट खोल के रिखाएंगे आपको, यह देखिए, बूट खोलने के बाद इस तरह से आपको स्पेस मिल जाती है, यह यहाँ पर है, फ्यूल और बॉनाइट खोलने के लिए लिवर, तो इस तरह से इसका बॉनाइट खोल सते है, देखिए, 1.5 लिटर इंजिन देखिए, इसका, 4 सिलिंडर, पेट्रोल इंजिन, स्मार्ट हाइब्रीड, और स्पेसिंग आप देखिए, बॉनाइट वगरा बह सते है, वीडियो पसंद है, जरूर लाइक कीजिएगा, और चैनल को सब्स्राइब कीजिए, तकि इस तरह से और आपको वीडियो देखने को मिले, तो ZXI Plus गाड़ी आपको कैसे लिगे आप बोलिएगा, और किसी वीडियो में आपको और कोई गाड़ी दिखाएंगे, तो कमेंट्स में बताएगा, ZXI Plus लेना वर्थ है, या आप यह XI या ZXI लेना पसंद करेंगे, तो that for the day, take care, stay safe.